साथियों, जैसे स्टार्टअप्स किसी भी क्षेत्र में बैरियर्स को तोड़कर समाधान देते हैं, वैसे ही भारत आज हर क्षेत्र में पुराने बैरियर्स तोड़ रहा है। आज देश में गरीबों का, किसानों को, छात्रों को आर्थिक सहायता डीबीटी के जरिए, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए सीधे उनके खातों में मिल रही है। इससे सामान्य मानवी को परेशानियां से भी छुटकारा मिला है और देश के करीब पौने दो लाख करोड़ रुपए का लीकेज भी रुका है। इसी तरह आज सरकार से जुड़ी, बैंकिंग सेक्टर से जुड़ी ज्यादा सेवाएं डिजिटल इंडिया ने सीधे मोबाइल में ही दे दी है। देश में ये बदलाव हमारे स्टार्टअप्स खुद भी महसूस कर रहे हैं। आज जेम पोर्टल के जरिए सरकारी टेंडर्स में एक स्टार्टअप को भी उतना ही मौका मिल रहा है जितना किसी बड़ी कंपनी को। अब तक करीब 8000 स्टार्टअप्स जेम पोर्टल पर रजिस्टर हो चुके हैं और इन्होंने लगभग 2300 करोड़ रुपए का व्यापार भी किया है। जेम पोर्टल पर कुल व्यापार आज लगभग 80,000 करोड़ रुपए तक पहुंच रहा है। आने वाले समय में इसमें स्टार्टअप्स की हिस्सेदारी और भी बढ़ेगी। ये पैसा हमारे स्टार्टअप्स के पास पहुंचेगा तो लोकल मैन्युफैक्चरिंग भी बढ़ेगी, बड़ी संख्या में युवाओं को रोजगार भी मिलेगा और स्टार्टअप रिसर्च को इनोवेशन में भी और ज्यादा इन्वेस्ट करेंगे।